हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल exam hints में। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे BSc second year fourth semester के सभी स्टूडेंट्स के लिए सब्जेक्ट zoology यानी कि प्राणी विज्ञान की यूनिट नंबर पाँच biostatistics के कुल तीस most important multiple choice question जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बेहद ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सभी लोग इस चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए आज की इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है, biostatistics is also known as, यानी कि जैव सांख्यिकी को और किस नाम से जानते हैं? तो इसका ऑप्शन है statistics in bio, second option दिया गया है बायोन्यूमरोलॉजी, ऑप्शन थर्ड है बायोमेट्री तथा फोर्थ ऑप्शन है नन। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी बायोमेट्री, यानी कि biostatistics को बायोमेट्री के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है who is the father of biostatistics, यानी कि जैव सांख्यिकी के पिता कौन है? तो इसके ऑप्शन है फिशर, सेकंड ऑप्शन दिया गया है कार्ल पियर्सन, ऑप्शन थर्ड है फ्रैंकिस गाल्टन तथा ऑप्शन फोर्थ है वाल्टर वेल्डन। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी फ्रैंकिस गाल्टन। अगला प्रश्न है which is not a measure of central tendency, यानी कि केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है। तो इसके ऑप्शन है मीन, सेकेंड ऑप्शन है मोड, ऑप्शन थर्ड है मीडियन तथा फोर्थ ऑप्शन है रेंज। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी रेंज। केंद्रीय प्रवृत्ति के माप के अंतर्गत मीन, मोड और मीडियन आते हैं, जबकि रेंज नहीं आता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है standard deviation is square of, यानी कि स्टैंडर्ड डेविएशन किसका स्क्वायर होता है? तो इसके ऑप्शन है मोड का, सेकंड ऑप्शन है वेरिएंस का, थर्ड ऑप्शन है स्टैंडर्ड एरर का तथा फोर्थ ऑप्शन है रिग्रेशन का। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी वेरिएंस का। अगला प्रश्न है हु री बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है who represent the average value of data set, यानी कि निम्नलिखित में से कौन किसी भी डेटा सेट में उसकी एवरेज वैल्यू को प्रदर्शित करता है। तो इसके ऑप्शन है मीन, सेकंड ऑप्शन है मोड, ऑप्शन थर्ड है मीडियन तथा फोर्थ ऑप्शन है नन। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन फर्स्ट मीन। मीन किसी भी डेटा सेट में उसकी एवरेज वैल्यू को प्रदर्शित करने का कार्य करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। अगला प्रश्न है which measure of central tendency include the magnitude of scores, यानी कि केंद्रीय प्रवृत्ति की वह माप जो कि मैग्नीट्यूड ऑफ स्कोर को इंक्लूड करती है क्या कहलाती है? तो इसके ऑप्शन है मीन, सेकंड ऑप्शन है मोड, ऑप्शन थर्ड है मीडियन तथा फोर्थ ऑप्शन है रेंज। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट मीन।
बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है calculate the arithmetic mean of following data. तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं और यहाँ पर इसका डेटा दिया गया है। तो अर्थमेटिक मीन को कैलकुलेट करने का फार्मूला होता है sum of all observation upon total number of observation. तो सबसे पहले हम अर्थमेटिक मीन का फार्मूला लिख लेंगे। तो sum of all observation upon total number of observation, ऊपर दिए गए डेटा सेट में जितने ऑब्जर्वेशन होंगे उन सभी को क्रमशः ऐड कर देंगे यानी कि जोड़ देंगे तथा जितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन होंगे उनसे डिवाइड कर देंगे। तो सम ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशन ऊपर करेंगे और जितने टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है उसे डिवाइड करने का कार्य करेंगे। तो टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है छः तथा ऊपर जितने भी ऑब्जर्वेशन है उन्हें ऐड करने के बाद आया 482, उसे 6 यानी कि टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करने पर प्राप्त होगा 80.33। तो यह हो जाएगा हमारा राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। वहीं बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है कैलकुलेट द मीन ऑफ, यानी कि निम्नलिखित का मीन कैलकुलेट कीजिए। तो यहाँ पर एक डिस्क्रीट सीरीज दी गई है, यानी कि जब डेटा सेट में उसके ऑब्जर्वेशन के साथ उसकी फ्रीक्वेंसी एफ भी दी रहती है तो ऐसे सीरीज को डिस्क्रीट सीरीज कहते हैं। तो यहाँ पर जो यक्स है वो आपको ऑब्जर्वेशन को प्रदर्शित कर रहा है तथा एफ उसकी फ्रीक्वेंसी को, यानी कि जैसे पहला ऑब्जर्वेशन है दो, दो कितनी बार आया है तो उसकी फ्रीक्वेंसी बता रही है कि दो तीन बार आया है। वहीं अगला ऑब्जर्वेशन है तीन, तीन कितनी बार आया है तो तीन दो बार आया है। फाइव अगला ऑब्जर्वेशन है फाइव कितनी बार आया है तो फाइव टू टाइम्स आया है। उसी प्रकार सेवन वन टाइम्स आया है। तो यह हो गई आपकी डिस्क्रीट सीरीज। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो डिस्क्रीट सीरीज के मीन कैलकुलेशन के लिए सर्वप्रथम दिए गए ऑब्जर्वेशन को क्रमशः तथा उसकी फ्रीक्वेंसी को उसके साथ उतार लेंगे तथा नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन यानी कि जितने भी आपके ऑब्जर्वेशन दिए गए हैं उसकी फ्रीक्वेंसी के साथ मल्टीप्लाई करके लिख देंगे। जैसे कि आप पहला ऑब्जर्वेशन है टू, तो इसका मल्टीप्लाई उसकी फ्रीक्वेंसी थ्री में कर देंगे जिससे हमें प्राप्त होगा सिक्स। ठीक उसी प्रकार अगला ऑब्जर्वेशन है थ्री, उसकी फ्रीक्वेंसी टू है तो इसमें मल्टीप्लाई करने पे मिलेगा सिक्स। उसी प्रकार अगला ऑब्जर्वेशन फाइव, उसकी फ्रीक्वेंसी है टू, उसमें मल्टीप्लाई करने पर आएगा टेन। अगला ऑब्जर्वेशन सेवन, फ्रीक्वेंसी वन, उसमें मल्टीप्लाई करने पर आएगा सेवन। तो इस प्रकार जितने भी हमें सिग्मा एफ एक्स प्राप्त होंगे, यानी कि जितने एफ एक्स हमें प्राप्त हुए हैं, इसको जब ऐड करेंगे तो उसके आगे सिग्मा का साइन लगा देंगे। तो इस प्रकार सिग्मा एफ एक्स यानी कि जितने भी ये वैल्यू आई है इन सबको ऐड करने पर आएगा ट्वेंटी नाइन। उसी प्रकार सभी फ्रीक्वेंसी को ऐड जब करेंगे तो फ्रीक्वेंसी के आगे सिग्मा का साइन लगा देंगे और इन सभी फ्रीक्वेंसी को जब ऐड करेंगे तो आएगा नाइन। तो डिस्क्रीट सीरीज के लिए अर्थमेटिक मीन का फार्मूला होता है sigma F X upon sigma F. तो इस फार्मूले में सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू ट्वेंटी नाइन तथा सिग्मा एफ की वैल्यू नाइन को पुट कर देंगे तथा इसकी आंसर आ जाएगी थ्री पॉइंट टू टू। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा ऑप्शन फाइव।
वहीं बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है to calculate median all the items of a series have to be arranged in, यानी कि माध्यिका मीडियन को कैलकुलेट करने के लिए जितने भी आइटम्स सीरीज में दिए रहेंगे उन्हें किस क्रम में अरेंज करना रहेगा। तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं डिसेंडिंग ऑर्डर में, सेकंड ऑप्शन है असेंडिंग ऑर्डर में, ऑप्शन थर्ड दिया गया है असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर तथा फोर्थ ऑप्शन है नन। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर, यानी कि जब भी मीडियन यानी कि माध्यिका को कैलकुलेट करते हैं तो जितने आपको डेटा दिए रहेंगे उसे या तो असेंडिंग ऑर्डर में या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं। अगला प्रश्न है mode refers to the value within a series that occurs dash number of times, यानी कि किसी भी सीरीज में मोड उस वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है जिसकी संख्या क्या होती है। तो इसके ऑप्शन है मैक्सिमम यानी कि ज़्यादा होती है, सेकंड ऑप्शन है मिनिमम यानी कि कम होती है, ऑप्शन थर्ड है जीरो तथा फोर्थ ऑप्शन है इनफाइनाइट। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन फर्स्ट मैक्सिमम, यानी कि अगर कोई आपको डेटा सीरीज या कोई सीरीज दी गई है तो उसमें जिसका फ्रीक्वेंसी यानी कि जो सबसे ज़्यादा टाइम्स आया रहेगा उसी वैल्यू को मोड कहते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट। अगला प्रश्न है find mode of the following data, यानी कि निम्नलिखित डेटा का मोड फाइंड कीजिए। तो यहाँ पर सीरीज दी गई है जिसमें two three seven nine three five three eight three five, तो इस नंबर्स में जो सबसे ज़्यादा बार यानी कि जिसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा रहेगी उसी को हम मोड कहते हैं। तो इसमें तीन सबसे ज़्यादा बार आया है तो इसका जो मोड है वह है ऑप्शन बी थ्री। वहीं बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है relationship between mode median and mean is, यानी कि मोड मीडियन और मीन के बीच क्या संबंध होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि mode is equal to three median minus two mean, यह संबंध होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है कैलकुलेट द मीडियन, निम्नलिखित का मीडियन कैलकुलेट कीजिए। तो यहाँ पर आपको नंबर्स दिए गए हैं, तो इसमें सबसे पहले हम यह देखेंगे किसी भी मीडियन को कैलकुलेट करने से पहले सबसे पहले हमें यह देखना होता है कि वह असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज है या नहीं। अगर नहीं है तो उसे अरेंज कर लेंगे और अगर पहले से अरेंज है तब कोई बात नहीं। तो यहाँ पर ये पहले से ही असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज की गई है। तो सबसे पहले हम यह देखेंगे कि टोटल नंबर ऑफ आइटम कितने हैं। तो टोटल नंबर ऑफ आइटम है पाँच, जिसे हम गिन लेंगे क्रमशः एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो यह टोटल नंबर ऑफ आइटम पाँच है और पाँच एक ऑड नंबर है। तो ऑड नंबर के लिए जो मीडियन का फार्मूला होता है वह होता है N plus one upon two item. तो यहाँ पर एन जो है वह टोटल नंबर ऑफ आइटम है।
तो एन की वैल्यू पाँच रख लेंगे और प्लस वन अपान टू और इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा थर्ड। अब हम यह देख लेंगे कि उस जो सीरीज हमें दी गई है उसमें तीसरे नंबर पर कौन सा आइटम आया है। तो तीसरे नंबर पर जो आइटम आया है वह है एट, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह है ऑप्शन फर्स्ट एट। तो ऊपर दिए गए सीरीज की जो मीडियन होगी वह होगी एट, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट। वहीं अगला प्रश्न है कैलकुलेट द मीडियन ऑफ, यानी कि निम्नलिखित का मीडियन कैलकुलेट कीजिए। तो यहाँ पर जो आपको सीरीज दी गई है यह ना तो डिसेंडिंग ऑर्डर में ना ही असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज है। तो इसे सबसे पहले हम किसी ऑर्डर या तो असेंडिंग या तो डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे। तो इसे हम अरेंज कर लेते हैं, अरेंज इन ऑर्डर। तो इसे अरेंज करने पर one two three four five six मिलेगा। अब ये गिन लेते हैं हम कि कितने टोटल नंबर ऑफ आइटम है। तो टोटल नंबर ऑफ आइटम है छः, यानी कि यह एक इवन नंबर है। और इवन नंबर के लिए मीडियन का फार्मूला होता है N upon two item plus N upon two plus one item total upon two. तो इस फार्मूले पर जहां पर N total number of item है तो एन की जगह पर सिक्स रख के इसको हम सॉल्व कर लेंगे। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा थ्री पॉइंट फाइव, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है who give the concept of standard deviation, यानी कि स्टैंडर्ड डेविएशन का कॉन्सेप्ट किसने दिया था। तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं कार्ल पियर्सन, सेकंड ऑप्शन दिया गया है जोसेफ, ऑप्शन थर्ड है फ्रांसिस गैल्टन, फोर्थ ऑप्शन है नन। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन फर्स्ट कार्ल पियर्सन। अगला प्रश्न है variance is the square of, यानी कि वेरिएंस किसका स्क्वायर होता है। तो वेरिएंस होता है स्क्वायर स्टैंडर्ड डेविएशन का, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है what is true about positive or right skewed data, यानी कि पॉजिटिव या फिर राइट स्क्वीड डाटा के लिए निम्नलिखित में से क्या सही है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, पॉजिटिव या फिर राइट स्क्वीड डाटा के लिए मीन की वैल्यू सबसे अधिक, उसके बाद मीडियन की तथा सबसे कम मोड की होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। अगला प्रश्न है इन निगेटिव स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि निगेटिव स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन में मीन, मीडियन और मोड में क्या रिलेशन होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है ऑप्शन फर्स्ट, यानी कि पॉजिटिव स्क्यूड का उल्टा निगेटिव स्क्यूड में होता है। इसमें सबसे ज़्यादा वैल्यू आएगी मोड की, फिर मीडियन की और सबसे कम मीन की। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। अगला प्रश्न है इन सिमेट्रिक स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि सिमेट्रिक स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन में मीन, मोड और मीडियन में क्या समानता होती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि सिमेट्रिक स्क्यूड में मीन, मीडियन और मोड इन तीनों की वैल्यू सेम होती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी।
अगला प्रश्न है, who measures the peakedness of a frequency distribution, यानी कि किसी भी फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की शिखरता यानी कि पीक्डनेस को कौन मापता है। तो इसके ऑप्शन है स्क्यूनेस, ऑप्शन सेकंड है कर्टोसिस, थर्ड ऑप्शन है बोथ तथा फोर्थ ऑप्शन दिया गया है नन यानी कि कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी कर्टोसिस। अगला प्रश्न है, those curve which have high peak is, यानी कि वह कर्व जिसके पास ज़्यादा पीक होती है वो उसे कौन सा कर्व कहते हैं। तो इसके ऑप्शन है लेप्टिक, लेप्टोकर्टिक कर्व, सेकंड ऑप्शन है मीजोकर्टिक, थर्ड ऑप्शन है प्लेटिकर्टिक। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट लेप्टोकर्टिक कर्व। अगला प्रश्न है, those curve which have moderately high peak comparable to normal curve, यानी कि वह कर्व जिसके पास नॉर्मल कर्व से अधिक पीक होती है उस कर्व को क्या कहते हैं। तो इसके ऑप्शन है लेप्टोकर्टिक, मीजोकर्टिक और ऑप्शन है प्लेटिकर्टिक। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी मीजोकर्टिक। अगला प्रश्न है, प्लेटिकर्टिक कर्व है यानी कि प्लेटिकर्टिक कर्व के पास कैसी पीक होती है। तो इसके ऑप्शन है हाई पीक, सेकंड ऑप्शन है नॉर्मल पीक, थर्ड ऑप्शन है more flat on the top than normal curve, यानी कि टॉप पर वह फ्लैट होती है नॉर्मल कर्व से भी। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी। तो जैसा कि आपको पता होगा कि कर्टोसिस जो होती है वह तीन प्रकार की होती है, जिनमें जो सबसे ऊंचा कर्व होता है तथा ऊंचाई पर सबसे ऊंचा होता है उसे लेप्टोकर्टिक कर्व कहते हैं। तो यह आपका हो जाएगा लेप्टोकर्टिक कर्व। वहीं जो लेप्टोकर्टिक कर्व से नीचे और नॉर्मल कर्व जैसा होता है तो ऐसे कर्व को मीजोकर्टिक कर्व कहते हैं। तथा जो कर्व सबसे चपटा होता है तथा सबसे छोटा होता है ऐसे कर्व को हम प्लेटिकर्टिक कर्व कहते हैं। तो सबसे ऊंची चोटी वाला जो कर्व रहेगा उसे लेप्टोकर्टिक, उससे नीचे वाले को यानी कि जो नॉर्मल होगा उसे मीजोकर्टिक तथा सबसे नीचे वाली पीकडनेस जो शो करेगा उसे प्लेटिकर्टिक कर्व कहते हैं। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है who provided the definition of probability, यानी कि प्रायिकता की डिफिनीशन को किसने प्रोवाइड किया था। तो इसके ऑप्शन है गैल्टन, यूक्लिड, ऑप्शन थर्ड है सीमन लेप्लेस तथा थर्ड फोर्थ ऑप्शन है आइंस्टीन। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी सीमन लेप्लेस ने प्रोबेबिलिटी की डिफिनीशन को प्रोवाइड किया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है an event in the probability that will never be happened is called as, यानी कि प्रायिकता में वह घटना जो कि कभी नहीं होती है उसे क्या कहते हैं। तो इसके ऑप्शन है unsure event, sure event, option third है पॉसिबल इवेंट तथा फोर्थ ऑप्शन है इम्पॉसिबल इवेंट। तो ऐसे इवेंट को इम्पॉसिबल इवेंट कहते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न है, if P E is equal to zero point zero seven the value of P naught E, यानी कि अगर पी ई की वैल्यू जीरो पॉइंट जीरो सेवन है तो पी नॉट ई की वैल्यू को फाइंड कीजिए। तो इसके ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, तो चलिए इसे सॉल्व करके देखते हैं। तो प्रोबेबिलिटी में फार्मूला होता है P E plus P naught E is equal to one, यानी कि पी ई और पी नॉट ई को जोड़ने पर वन आना चाहिए। तो पी ई की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दी गई है zero point zero seven, P naught E की वैल्यू फाइंड करनी है और इन दोनों का जो जोड़ होता है, योगफल होता है, उसकी वैल्यू वन होती है। तो P naught E is equal to हो जाएगा वन, जीरो पॉइंट जीरो सेवन को इस साइड से दूसरी साइड ले जाएंगे तो वो हो जाएगा minus zero point zero seven और इसे जब सॉल्व करेंगे तो आएगा जीरो पॉइंट नाइन थ्री। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है the probability of getting two tails when the two coins are tossed is, यानी कि जब दो सिक्कों को एक साथ उछाला जाता है तो दोनों पर टेल आने की प्रायिकता कितनी होगी। तो इसके ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जब दो सिक्कों को उछाला जाएगा तो दोनों पर टेल आने की प्रायिकता कितनी हो सकती है। तो एक बार आएगा एक सिक्के पर हेड, दूसरे पर आएगा टेल। फिर जब उसे दूसरी बार उछालेंगे तो दूसरे पर टेल आ सकता है और पहले वाले पर हेड। इसके अलावा या तो दोनों पर हेड आएगा या फिर दोनों पर टेल आएगा। तो यह कुल घटना हो रही है चार टाइम्स और दोनों पर टेल आ रहा है सिर्फ एक बार। तो इस प्रकार इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी वन अपान फोर, यानी कि हमने दो सिक्कों को एक साथ उछालने की जो कुल प्रायिकता बनेगी वह है चार और दोनों पर टेल आने की प्रायिकता है वह है एक। तो इस प्रकार इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी वन अपान फोर। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है what is the probability of getting one and five if a dice is thrown, यानी कि जब एक पासे को उछाला जाता है तो उस पर एक और पाँच आने की प्रायिकता कितनी है। तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं। तो जब हम किसी भी पासे को उछालेंगे तो उस पर कुल छः प्रायिकताएं बन सकती है, यानी कि एक बार एक आ सकता है, दूसरी बार दो, तीसरी बार तीन, चौथी बार में चार, पाँचवीं में पाँच और छठवीं बार में छः, यानी कि कुल छः प्रायिकताएं बनेंगी जब हम एक पासे को उछालेंगे। और उसमें पूछा है कि एक और पाँच आने की कितनी प्रायिकता है, तो एक एक बार आएगा और पाँच जो है वह भी एक बार आएगा, यानी कि कुल दो प्रायिकताएं बनेंगी। और जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर जाएगा वन अपान थ्री। तो इस प्रकार इसका जो राइट आंसर होगा वह है ऑप्शन बी वन अपान थ्री। वहीं अगला प्रश्न है if winning probability is zero point three then find the losing probability, यानी कि अगर जीतने की प्रायिकता जीरो पॉइंट थ्री है तो हारने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।
तो हम मान लेते हैं कि P E is equal to winning probability, यानी कि विनिंग प्रोबेबिलिटी को पी ई प्रदर्शित करेगा तथा लूजिंग प्रोबेबिलिटी को पी नॉट ई। तो हमें मालूम है कि P E plus P naught E is equal to one होता है, तो पी ई की वैल्यू यहाँ रख देंगे जीरो पॉइंट थ्री तथा पी नॉट ई की वैल्यू को जब कैलकुलेट करेंगे तो आएगा जीरो पॉइंट सेवन। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बात करें आज के इस लास्ट क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन है calculate the mode for following data in continuous series, यानी कि कंटिन्यूअस सीरीज में मोड को कैलकुलेट कीजिए फॉलोइंग डेटा के लिए। तो जब क्लास आपको जो ऑब्जर्वेशन है वह इंटरवल के तौर पे दिया रहे, जैसे जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, यानी कि जो आपकी क्लास है वह इंटरवल में रहे, तो ऐसी सीरीज को हम कंटिन्यूअस सीरीज कहते हैं और उसके साथ फ्रीक्वेंसी दी रहनी चाहिए। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे किसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पर जो क्लास इंटरवल है ट्वेंटी टू थर्टी, इसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा चार है, तो इसे हम एफ वन मान लेंगे तथा इसके पहली वाली फ्रीक्वेंसी को एफ नॉट तथा उससे बाद वाली फ्रीक्वेंसी को एफ टू मान लेंगे तथा इस क्लास की जो लोअर क्लास है उसे हम एल से डिनोट कर देंगे, यानी कि एल is equal to twenty. तथा जैसा कि हमें पता है कि कंटिन्यूअस सीरीज के लिए मोड का फार्मूला होता है एल प्लस ब्रैकेट में F one minus F naught upon two F one minus F naught upon F two into H. यहाँ पर एच जो है वह क्लास इंटरवल है, तो ऊपर से एल की value twenty, F one F naught की वैल्यू को रख के तथा एच जो कि आपका क्लास इंटरवल यानी कि जो जीरो से दस, दस से बीस, उनके बीच कितना अंतर है उसी को क्लास इंटरवल कहते हैं। तो क्लास इंटरवल हो जाएगा दस और इसे सॉल्व कर लेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी फोर। तो इस प्रकार जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी। तो आज की इस वीडियो में हमने यूनिट पाँच यानी कि biostatistics के कुल तीस most important multiple choice question देखे हैं। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.